हेलो माई डियर स्टूडेंस कैसे आप सब लोग आई वेलकम ओल अलफ यू ऑन डबल लेक्टर सीरीज इसमें मैं इससे पहले भी करा है जिसने वह नहीं देखे वह हमारी यूटुब चनल पे अवैलबल है इससे प्रेविएस जो हमने आट इन कल्चर MCQs की है ठीक है तो मैं इंशाला इनका प्लेलिस्ट बना के रखूंगी आर्ट एंड कल्चर MCQs JKSSB राइट तो उससे आप देखे यह हर एक लेवल के लिए एगजा हर एक कंप्टेटर एग्जाम के लिए हैं तो चले स्टार्ट करते हैं क्वेशन नमर वान Statement 1 is Indusveli civilization sites do not have large monumental structures like such as temples and places बोलता है कि इस statement हमें बोलता है कि जो Indusveli civilization है वहाँ पे हमें बड़े-बड़े temples और palaces नहीं मिल रहे हैं बड़े-बड़े structures नहीं थे उस टाइम पे Statement 2 is the example of public bath is the great path of Mohanjodaru however there are some cracks in it देखो वहाँ पे question आपको पता आपने पढ़ा होगा सबने पढ़ा होगा इंड़े-बड़े लेकिन आप question को ध्यान से पढ़ा करो Statement 2 हमें बोलता है कि जो great बात है public बात है जो कि great बात है उसे हमें पता चलता है कि जो इंड़े-बड़े के लोग थे उनको साफसफाई के साथ बहुत कुछ अच्छी थी साफसफाई तो Mohanjodaru में हमें great बात देखने को मिलता है लेकिन ये देखने को मिला कि उसमें कुछ cracks पाए गई ठीक है यहां पर cracks की बात की गई यहां पर ठीक है तो आप मुझे बताए इन में से कौन सा statement सही है और कौन सा गलत है या दोनु सही या दोनु गलत है देखो options only one only two both of them neither of them choose the correct answer and do write in the comment section ठीक है और यह भी जरूर लिखना कि आपको इसेशन कैसा लगा तो चले इस अध्वेली सिविलाजेशन में हमें ना ही कोई temple मिलते हैं ना ही palaces मिलते हैं वहाँ पर कोई temple में जो है worship नहीं होती थी ठीक है वो नेचर नेचर नेचरल फोर्सिस को प्रे करते थी और यहां पर जो great बात है यह बिलकुल सही है जो हमारा पब्लीक बात बात वहाँ पर है लेकिन उसमें कोई cracks नहीं पाएगे इसलिए option A है only one statement one only statement one is correct तो अगर आप explanation पढ़ना चाहोगे यह explanation है तो अगर हम explanation देखेंगे इससे आपका जो यह पूरा जो आपका जो आपका जो आपका जो आपका जो आपका जो आपका आपका तो आपका है मैं भी सही कुछ नहीं थी आपका हमने डिखाता की रूलर्स के लिए पडर आपका जेंगे दिनकेंड में मेशी कperform आपका जीटेन थे जूंगे यह रेजीजिशबिधुदेश्यन द broken इन में इर्थ ग्रिद इर्थ रूम्स भी बनाए गए थे चेंजिंग रूम्स और गैलरी इस भी थी तहीं तो मोस्ट फेमस एक्जामपल पॉब्लिक बात इस ग्रेट बात इन दा एक्जेक्वेटेड रिमेंस और मोहंजुदारू तो सबसे बड़ी जो एक्जामपल इसकी है वो मोहंजुदार की ग्रेट बात की है लेकिर वहाँ पे कोई ना ही लीक्स है ना ही क्रेक्स है इसमें इसलिए option A will be the right answer यह explanation सुनना भी बहुत जड़ा जुरूर है क्यूंकि इससे जो बागी questions आएंगे वो इसमें से आ सकते है question number two consider the following statements about the sclubtures of harapan civilization harapan civilization के sclubtures के बारे में आपने पढ़ा होगा statement number one के है all the seals of harapan civilization or square क्या जितनी भी seals harapan civilization की थी वो क्या square शेप में थी most seals have inscriptions in an already deciphered pictographic script जो भी seals है इन में इसा कुछ pictographic script है जो कि already decipher हुआ है जो कि हमने already translate किया है क्या ऐसा है so choose the right answer आप बताईए कि इन में से कौन सा statement सही है कौन सा गलत है यह दोनों statement गलत है option D is the right answer क्यूं देख लीजे harapan civilization की seals थी थी circular भी थी, rectangular भी थी और सुक्यार भी थी और सुक्यार भी थी और जो यह harapan civilization का जो script है वो अभी तक रस नहीं हुआ so दोनों statement गलत है और जो जुस्टस have found numerous seals of different shapes and sizes all across the execution site while most seals are सुक्यार, ज्यादा तर seals सुक्यार थी, most seals are सुक्यार it was found that triangular, rectangular and सुक्यार seals were also used तो जो seals थी यह triangular भी थी, rectangular भी circular भी थी, सुक्यार रिकिन जाता सुक्यार थी seals को use कह जा था trade के लिए, emolates के लिए, ठीक है, authority रिखाने के लिए, ठीक है और education purposes के लिए city tight, city tight यह याद रखना, city tight इसको हम soft student बोलते है found in river beds में मिलती है agitate, chert, copper, fans and terracotta seals also have been found, some instances of copper, gold, ivory seals also have been found so that means different materials की seals लेकिन सबसे ज्यादा क्या थी, city tight, a soft student जो के river beds से मिलती है, हाँ, कुछ seals agitate, chert, copper, fans, terracotta seals भी थी, copper, gold, ivory seals भी थी तो यह ऐसा नहीं है कि बस city tight की ही थी, बाके भी थी, ठीक है, okay the seals in Harapan Civilization why are used as, मैं अच्छो से अभी बोला, to Harapan Civilization की जो seals थी वो किस तीज के लिए यूज की जा थी, amolat is for educational purposes, commercial purposes मैं आपको अभी बोला था, बिल्कुल, in purposes के लिए यूज किया जाता था, so all of them is the right answer so option D is the right answer, ठीक है, seals why are primarily used for commercial purposes, help in communication, discovery of various diseases, misopatum and various sites such as lothal points to the fact that seals were extensively used for trade, some seals with a hole on them have been found on dead bodies, this indicates they might have used as amulets carried on the persons of their owners, probably used as some form of identification के लिए लिए लगा सकते, mathematical images have also been found on some seals which might have been used for educational purposes as well seals with symbols similar to swastika design have also been found kuch swastika symbol उन पे, kuch seals पे था so trade के लिए, commercial purpose के लिए, communication के लिए or education के लिए, in some purpose के लिए, seals को यूज किया जाता था, ठीक है, another question which of the following statements are correct about the bronze sculpture of the dancing girl ये भी in the solicitation के साथ ही deal करता है, तो इन में से bronze sculpture of the dancing girl जो है, उसके लिए कौन से statement सही है the figure depicts a naked girl wearing only ornaments which include bangles in the right arm and amulet hand, bracelet on the left arm ठीक है, तो ये जो figure depict हमें करती है, क्या? naked girl एक है, उसमें उसके सपास रिप क्या है? और romance है, जेवरात लगा के है, और bangles है, right arm में और amulet hand, bracelet कहां पे, left arm पे she stands in a dancing posture with a left hand on her hip क्या वो dancing posture में होती है, और उसका जो left hand होता है, hip पे होता है choose the correct statement तो इन दो statement से आप बताये, कौन सा statement correct है and the right answer is option D ठीक है, क्यों? option D, क्यों? the dancing girl is the world's oldest bronze sculpture ठीक है, ये कहां पे हमें मिला था dancing girl bronze sculpture महंजोदार में this 4-inch figure depicts the naked girl wearing only ornaments ये सही है लेकिन, which include bangles in left arm bangles right arm में नहीं थी, left arm में थी and amulet and bracelet on the right arm and amulet and bracelet कहां पे था, right arm में था and bangles left arm में थी she stands in Tribhanga dancing posture with a right hand on the hip वो Tribhanga dancing posture है, एक classical dance में हमारा वो Tribhanga posture balance में बाड़ी की जाती है उस posture में बैठी है और उसका right hand hip है ना कि left hand, ठीक है इन details को आपको पता होना चाहिए यह बहुत important है अगर किसी बच्चे को नहीं पता है वीडियो को pause कर ले ना यहां में जो PDF शेयर करूंगी टेलेग्राम गूप में इसको 2-3 पार revise कर लो क्योंकि मैं आपको इस सीरीज आप प्रोवाइड करूंगी कुछ कुछ questions की तो उससे आपका सारा art and culture हो जाएगा ठीक है Q5 Consider the following statements about Terracotta Figures of Harappan Civilization तो Terracotta Figures नहीं इसके लिए related questions है They were made using Lost and Wax technique एक technique होती है Lost and Wax ठीक है हम molten यह डालते हैं उसमें metal डालते हैं वेक्स के सार्चे में फिर उसको melt करके फिर उस वेक्स को छोड़ देते हैं और वहाँ पर हमें वह निकलता है ठीक figure They were used only as toys जहां पर भी only होता है वह थोड़ा सा इंडिकेशन होती है कि मैंने आपको बोला जहां पर भी only दिखेगा वह गलत होता है They were made using Lost and Wax technique जो Terracotta Figures होते थे और they were used only as toys तो इसके हम देखते हैं Basically, Terracotta Toys जो होती है वह बने होते थे बनती है उससे होते थे Compared to the Bronze Figures दिखो जो Bronze Figures होती थे The Terracotta Figures less in number and crude in shape and form जो Terracotta Figures है वह कम number में पाई जाती है और crudely shaped है वह Bronze की तरह नहीं सजा की ठीक है And they were made using Pinching Method जो method होता था Terracotta Figures का वह था कुन सावाला वह था Pinching Method Right and have been found mostly in the sites of Gujarat and Kalibangan जादातर Gujarat and Kalibangan Terracotta Figures Terracotta was generally used to make Toys, Animal Figures and Miniature Cartes and Wheels etc तो एक्जम्पल कहें Terracotta Figures तो एक्जम्पल कहें Terracotta Figures एक्जम्पल है Mother Goddess Mosk of Hornet तो Miniature Cartes Wheels और Animal Figures और Toys के लिए उसको ठीक है बात समझ में आगी Terracotta Figures of Harappan Civilization Consider the following statements about the pottery of Harappan Civilization The painted pottery is also known as the red and black pottery The plain pottery was used for household purposes Choose the correct option Harappan Civilization में कौन सी pottery use की जाती थी One Only Two Only Both of them Neither of them बताईये And the right answer is C Both of them Are the right statements Correct statements तो इसकी Explanation पढ़ लेते हैं जो Portries हमें Examination Sites पे मिली वो दो तरहा की थी एक तो Plain pottery थी दूसरी Painted pottery थी जो Painted pottery थी उसका एक और नाम था Red and Black pottery ठीक है क्यूंकि Red color जो है याद लखे नहीं आप है Red color यूज किया जाता था Background के लिए Background के लिए Background के लिए Glossy black paint जो है तो Designs के लिए Use किया जाता था जो Red paint है वो Background के लिए और जो Black paint है उससे Design बनाए जाती तो तो दो तरह की pottery होती थी एक तो Plain दूसरा Painted जो Painted pottery थी वो Red and Black थी Red background का color Black design का color ठीक है कौनकोंसे Designs बनाए जाती थी Trees, Birds, Animal Figures, Geometrical Patterns ये Themes हुआ काती थी Most of the portraits have been found are very fine wheel-made wearers wheel-made pottery होती थी with a very few being handmade handmade बहुत ही कम होती थी Some examples of polychrome pottery have also been found 2 very years कुछ polychrome pottery भी होती थी polychrome होता था जिसमें different colors होंगे लेकिन कम ही होती थी जो Plain pottery होती थी वह pottery household purpose के लिए यूज़ी ग्रेन और स्टोर करने के लिए miniature vessels generally less than half an inch in size were used for decorative purposes कुछ decoration के लिए कुछ बनाए जाते थे they were so marvelously crafted even now they evoke मतलब की वह बहुत ही अच्छे से काव करके होती थी और 2 तरह की pottery थी Painted pottery और Plain pottery Painted pottery यूज़ी रोजमारा जिंदगी के लिए ब्लाइड का होता था और design ब्लाइड का होता था ठीके Moving to another question Which of the following ornaments in the Harapan Sillization were worn by only by women Haan ornaments तो men भी पहनते थे women भी लेकिन इन में से कों सा सिर्फ women पहनती थी gridless earrings armlets gridless earrings and armlets इन में से सिर्फ women कों से पहनती थी 1 & 2 only 2 & 3 only 1 & 3 only and all of them बताईए ठीको इस लेवल के question solve करोगे explanation पढ़ोगे easy वाले questions खुदबख़द आ जाएंगे ठीके मैंने easy वाले questions अभी तक बहुत कर रहा है आपको वह भी मैं over कर रहा हूंगी session कैसा लग रहा है आपको improvement हो रही है knowledge में comment section में जुरूर लिख लेना वीडियो को like और share जुरूर कर लेना option is a one and two only सिर्फ women's armlets हर एक पहनता था gridless and air rings women लगाती थी लेकिन मेरे हिसाब से gridless women मुझे लगता है air rings men भी लगाती थी लेकिन ठीके मैं इसको confirm कर कि next lecture में आपको बताए पिर भी यहां पे हम explanation पढ़ते है harappans used a large variety of materials from precious gemstones to bones and even bagged clay to make ornaments both men and women wore necklaces pilates, arms and finger rings okay finger rings gridless earrings and anklets gridless earrings and anklets were worn only by women तो याद दख लेना gridless earrings and anklets only women लगाती थी लेकिन finger rings थी लेकिन is made from cornelian amethyst cortis t-tite were quite popular and were produced on large scale as is evident from the factories discovered in chandharu and lothal chandharu and lothal पे बीर-making factory भी मिली थी हमें chandharu और lothal जो दो sites है Harapan civilization के वहां पे बीर-making factory भी बनी थी तो इसका अंसर इसलिए ए है क्यूंकि gridless earrings और anklets ने थी और रते पहन थी मर्द नहीं पहनते थी ठीक है सुटूपा बहुत important है इस पे question mains में भी आता है prelims में भी आता है सबसे जदा सुटूपा making किस टाइम पे हुई थी सबसे जदा सुटूपा making Ashoka के टाइम पे हुई थी साजी सुटूपा जो है बहुत ही जदा मशूर है वो Ashoka ने बनाया था ठीक है Ashoka के टाइम पे उसे बोला जाता है उसने 84,000 सुटूपा मेकिंग की है तो सुटूपा जहना आपको पता है सुटूपा का है अगर नहीं पता है तो पढ़ लीजे जुरूर ठीक है कौन सा स्टेटमें इसमें सही है and the right answer is C No doubt सुटूपा पहले से थे लेकिन बुझिस्टिस ने बहुत ज़दा इनको पॉपुलराइज किया और इवन वेदिक पिर्ड से ही हमर एहा थे Ashoka के टाइम बहुत ज़दा बने और इवन देखो एक्समेलेशन में लिखा है हम यहाँ पे पढ़ते हैं सुटूपाज वेर बूरल मांड इस प्रिवलेशन इंडिया ठीक है फ्रॉम द वेदिक पीरिड इस कंवेंशनल रप्रेसेंटेशन आफ फुनुरल कुमलस और वैसली जब कोई मरता है उसकी जो वेसल्स है उसका जो आश है वहाँ पे अपर पहाँ जाता है इन विच रेलेक्स एंड एश फ़ेड़ वेर कैप्ट जूरिंग प्रिड़ अशोका द आट अप सुपाज रिटिस इस क्लामेक्स अलमस्ट एटी-फॉर थाजन सुपाज वेर एरेक्ट दूरिंग इस प्रिएड अलमस्ट वेर फिदिक ठ्रिटिश है फिदस इस पूर्य सप्लारीख गैले वेर अंचऑ पोपलारीप आठीट इंवेर वेर 1 बारीट कर्थ वेल्बल्य थे वहां है थे और भीस के पाद पे पोस्ट वेर था था ठीक क Adams ऑग रेलिक्स आप बुदा एर्दी और मेहदी वैल नाइन्थ हैद पॉर्ट इन विज रेलिक्स वर और अर्जिनली केप्ट तो वह बर्तन वह नाइन्थ में रखा गया तो नाइन्थ बुदु इरेक्ट किये गये थे जब बुदा की डेथ होई थी ठीक है शाबाज Consider the following statements The shift of the Ashoka pillar was monolithic Shaped होगा, shift नहीं है, shaped होगा यह जो बीच वाला यह था यह क्या monolithic था? Monolithic मालब सिर्फ एक material से बना हुआ था They were generally attached to state buildings और usually यह individual नहीं थी यह generally state buildings के साथ attached तो क्या यह सही है या गलत है? ठीक है? Ashoka पे, Stoopas पे कुचन आएगा Art and Culture में तो obviously यह सारा ही आएगा Only one, only two, both of them, neither of them And here's the right answer is Option A देखो, यह जो Ashoka के यह थे ना The Ashoka pillars were independently erected by Royal Diction देखो, इसमें जादा explanation नहीं है मैं आपको बताऊंगी यह जो A answer क्यों ठीक है? The shift of Ashoka, shift नहीं है shaft S-H-A-F-T Shaft जो Ashoka के pillar का था Monolithica, एक ही material से बना था जो Armenians थे एरान से आय थे जो बनाए गए थे उन रूलोर्स ने वो different materials के मने थे shaft ठीक है? फिर इसके उपर वोग एमलम जो हमारा आज है वो उपर था तो और बैल भी थे shaft lotus shape था, bell shape था उपर तो Ashoka का पिलर थे वो सिर्फ एक से बना हुआ था जो एरानियन थे वो different materials से बना हुआ थे जो पहले वो एरानियन थे वो different usually state buildings के साथ attached थे लेकिन जो Ashoka के pillars थे वो royal फर्मान लिखते के लिए उसमें orders लिखते थे तो जो वो Ashoka pillars थे वो independently erect किये जाते थे तो इसमें इसलिए पहला statement से यह दूसरा गलात है तो answer A is correct explanation option A is right answer The Ashoka pillars were independently erected by royal diction यहां तक clear हुआ information improved question number 10 which of the following statement is correct about the cave architecture during the Morian period इन में से कौन सा statement Morian period के cave architecture के लिए सही है they were generally used as prayer halls interior walls are crudely designed and lake lack मतलब जो अंदर से वो नाकाशी की जाती है Bihar were the residential halls only for the Buddhists Babar and Nagarjuna caves in Bihar performed during the time of Dasarat Grandson of Ashoka तो कौन सा statement सही है so option इन में से बना is correct option 4 देखो Babar and Nagarjuna caves इसको sister caves भी बोला जाता है जो Bihar में है यह दसारत के टाइम पे बनी थी जो Grandson था किसका Ashoka Ashoka के बेटे का बेटा था दसारत था Grandson of Ashoka उसके टाइम पे Babar caves और Nagarjuna caves बनी थी जो कि विहार में थी ठीक है so answer is option 4 देखो जो Moria period में caves होती थी न इस पे statement पहला क्या है देवार यूजर जनरली यूज़ इस प्रेयर हॉल प्रेयर हॉल हम छेतियास को बोलते थे विहारास हम बोलते थे डेवारास को ठीक है इनको डिवैलिंग के लिए यूज़ किया जाता था आस विहारास यूज़ किया जाते थे तो प्रेयर हॉल्स आस यूज़ नहीं किया जाते थे इंटिनर वाल्स वार्कट बाइली पॉलिशिट फिनिशिट था और डेकुरेट गेटवेश थी बाबरे नागर्जुना केवज इन बिहार पर्फॉर्म जुनी टाइम आप दासारत ग्रेंशनाप अशोका तो यह भी जो था सही है ठीक है यहां तक समझ आया तो इस वाई तेन पर्फॉर्टन को सबस्क्राइब कर लेंगी लेकिन आप मुझे जो है रिवु दे देना कि झालू कोस पर्फॉर्टन को सेवार्ण्बूर्ण अशोका तो इस है यह भी जो हम झालू कर दो कि फस वाई मुझे है आवार्ण से प्रिवाण नाख को ऑट कर दो को रष्यर्म जाए बादो को कि एवार्ण